नमस्कार, सभी विद्यार्थियों को इस कक्षा में स्वागत है। हम इससे पहली कक्षा में वाक्य यानी अर्थ के आधार पर वाक्य सीख चुके हैं। आज की कक्षा में हम रचना के आधार पर वाक्य के बारे में सीखेंगे। रचना के आधार पर वाक्य तीन भेद होते हैं। पहला सरल वाक्य, दूसरा संयुक्त वाक्य, तीसरा मिश्रित वाक्य। पहला सरल वाक्य के बारे में जानेंगे। जिन वाक्यों में एक ही विधेय होता है उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में एक ही क्रिया होती है। उदाहरण के लिए, राकेश पढ़ता है, मुकेश भोजन किया, सरला कबड्डी खेलती है, रमा पाठ पढ़ती है, कविता खाना खाती है। ये सब सरल वाक्य है। दूसरा संयुक्त वाक्य, दो या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्चय बोधकों जैसे पर, किंतु, और, या आदि से जुड़े होते हैं तो वे संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। उदाहरण के लिए, गीता गई और सीता आई। वह मेहनत तो बहुत करता है पर फल नहीं मिलता। आप चाय या दूध पीते हैं। आज मुझे बहुत काम है, इसलिए मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकता हूँ।
आदि के वाक्य संयुक्त वाक्य है। अब तीसरा मिश्रित वाक्य। मिश्रित वाक्य के बारे में जानेंगे। जिन वाक्यों में एक प्रधान वाक्य हो, अन्य आश्रित उपवाक्य हो, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। उदाहरण के लिए, जो ही उसने दवा पी वह सो गया। यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे अक्षर अच्छे नहीं बनते। वह चाहता है कि मैं यहाँ कभी न आऊँ। जो घड़ी मेज पर रखी है वह मुझे पुरस्कार रूप मिली है। जब वह मेरे पास आया तब मैं सो रहा था। इस तरह के वाक्य मिश्रित वाक्य के अंतर्गत आते हैं। नमस्कार।